Sirimiri Bhakti में आप सबका स्वागत है दोस्तों। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हर नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। भगवान राम जी एवं उनके परम भक्त महाबलशाली हनुमान जी के बारे में पूर्ण जानकारी वाल्मीकि रामायण एवं तुलसीकृत रामचरितमानस में ही मिल सकती है। वाल्मीकि रामायण में तो भगवान राम के अलावा सबसे अधिक गुणी और बलवान श्री हनुमान जी को ही बताया गया है, जिन्होंने बड़े-बड़े कार्यों को बहुत ही सरलता से पल भर में संपन्न किया है। तो क्या हनुमान जी वास्तव में बंदर थे? जब भी हम हनुमान जी का चित्र देखते हैं तो उसमें वे एक बंदर के रूप में दिखाई देते हैं, जिनकी एक पूंछ भी है। उनके चित्र को देखकर हर किसी को मन में अनेक प्रश्न भी उठते हैं, जैसे क्या हनुमान जी वास्तव में बंदर थे? इसका उत्तर वाल्मीकि रामायण में स्पष्ट रूप से हमें मिलता है। रामायण में कई स्थानों में हनुमान जी को वानर कहकर संबोधित किया गया है। सामान्य रूप से हम वानर शब्द से यह अभिप्रेत कर लेते हैं कि वानर का अर्थ होता है बंदर, परंतु अगर इस शब्द का विश्लेषण करें तो वानर शब्द का अर्थ होता है वन में उत्पन्न होने वाले अन्न को ग्रहण करने वाला। वन में रहने वाले को वानर कहते हैं। वानर शब्द से किसी योनि विशेष, जाति, प्रजाति अथवा उपजाति का बोध नहीं होता। आइए जानते हैं kaun the hanumanjee और उनके पूंछ के बारे में कुछ जानकारी हासिल करते हैं। क्या आप जानते हैं हनुमान जी की पूंछ में करती थी देवी पार्वती निवास? इसके पीछे एक कथा प्रचलित है। एक बार भोले शंकर ने माता पार्वती का मनोरथ पूर्ण करने के लिए कुबेर से कहलवा कर स्वर्ण का भव्य महल बनवाया। रावण की दृष्टि जब इस महल पर पड़ी तो उसने सोचा कि इतना सुंदर महल तो त्रिलोकी में किसी के पास नहीं है, अतः यह महल तो मेरा होना चाहिए। वह ब्राह्मण का रूप धार कर अपने इष्ट भोले शंकर के पास गया और भिक्षा में उनसे स्वर्ण महल की मांग करने लगा। भोले शंकर जान गए कि उनका प्रिय भक्त रावण ब्राह्मण का रूप धारण करके उनसे महल की मांग कर रहा है, पर द्वार पर आए ब्राह्मण को खाली हाथ लौटाना उन्हें धर्म विरुद्ध लगा, क्योंकि शास्त्रों में वर्णित है कि द्वार पर आए हुए याचक को कभी भी खाली हाथ या भूखे नहीं जाने देना चाहिए। भूल कर भी अतिथि का अपमान मत करो, हमेशा दान के लिए हाथ बढ़ाओ।
ऐसा करने से सुख, समृद्धि और प्रभु कृपा स्वयं तुम्हारे घर आएगी। परंतु याद रहे, दान के बदले में कुछ पाने की इच्छा न रखे। निर्दोष हृदय से किया गया दान गुप्त दान महाफल प्रदान करता है। भोले शंकर ने खुशी खुशी महल रावण को दान में दे दिया। जब पार्वती जी को ज्ञात हुआ कि उनका प्रिय महल भोले शंकर ने रावण को दान में दे दिया है तो वे बहुत क्रोधित हुई। भोले शंकर ने उनको मनाने का बहुत प्रयत्न किया, मगर वह न मानी। जब सभी प्रयास विफल हो गए तो उन्होंने पार्वती जी को वायदा किया कि त्रेता युग में जब राम अवतार होगा तो मैं वानर का रूप धरकर हनुमान का अवतार लूंगा, तब आप मेरी पूंछ बन जाना। राक्षसों का संहार करने के लिए प्रभु राम की माया से रावण माता सीता का हरण कर ले जाएगा, तो मैं माता सीता की खोज खबर लेने तुम्हारे स्वर्ण महल में जाऊंगा, जो कि भविष्य में सोने की लंका के नाम से विख्यात होगी। उस समय तुम मेरी पूंछ के रूप में लंका को आग लगा देना और रावण को दंडित करना। पार्वती जी मान गई। इस तरह भोले शंकर बने हनुमान और माँ पार्वती बनी उनकी पूंछ। यह प्रसंग भी शिव के श्री हनुमान अवतार और lanka dahan का एक कारण माना जाता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।